इस देश में टोइलेट फ्लश करने के लिए समुद्र के पानी का इस्तेमाल होता है इस देश में कुंग्फु खेल का लोगों के बीच काफी क्रेज है इतना ही नहीं दोस्तों ये शहर कुछ बेहतरीन कुंग्फु फिल्में बनाने और जैकी चैन और ब्रूसले सहित काई अन्य अभिनेताओं के लिए प्रसेद है हम बात कर रहे हैं चीन के सबसे प्रसेद शहर हॉंग कॉंग के हॉंग कॉंग शहर आज किसी परिचय का मोहताज नहीं है ये देश पूरी दुनिया में अपनी कई चीजों के लिए जाना जाता है लेकिन इस देश से जुड़ी कई ऐसी रोचक बाते हैं जिनके बारे में आप शायद ही जानते होंगे आज हम आपको अपने इस वीडियो में हॉंग कॉंग से जुड़ी कुछ ऐसी ही मज़ेदार बाते बताएंगे आप बस हमारे साथ वीडियो के अंतक बने रहे है ये शहर दुनिया के अन्य शहरों से काफी अलग है होंग कॉंग पूरी दुनिया में घूमने के लिए सबसे बेतुरीन जगा माने जाते है ये एक प्रमुक शहर होने के साथ एक प्रमुक बंदरगाह और ग्लोबल फाइनशिल हब भी है चाइना के साथ होने के वज़़ह से हौंग कॉंग की politics और economy इस देश से सबसे अलग चलती है क्योंकि Second World War के बाद हौंग कॉंग को चीन से मिलाया गया था हौंग कॉंग दुनिया में सबसे घणी आबादी वाले शहरों में से है जिसके कुल आबादी लगभग साड़े साथ मिलियन है होंग कॉंग की ओफिशिल लैंगवे चाइनीज और अंग्रीजी है ब्रिटिश शासन के अधीन रहने की वज़ा से इस शहर में रहने वाले काफी लोग अंग्रीजी बोलते हैं और इतने ही लोग चीनी भाषा में भी बात करते हैं दरऊसल चाइना के ज्यादा तर हिस्सों में मैंडरिन चाइनीज बोली जाते हैं लेकिन हॉंग कॉंग के ज्यादा तर लोग कैंटनीज चाइनीज में बात करते हैं Hong Kong की शिक्षप रनाली UK Education System पर बेस्ट है Hong Kong 200 से ज्यादा आइलेंड से मिलकर बना है जिन में कुछ आइलेंड में आबादे निवास करते है जिबकि कुछ आइलेंड ऐसे हैं जहां किसी को जाने के अनुमती नहीं है और वहां कोई आबादी देखने को नहीं मिलते Hong Kong पर ब्रिटिन ने 1842 से 1997 तक राज किया जिसके बाद इसे चीन के अधीन कर दिया गया बलें Hong Kong चाइना के सरकार के अधीन आता हो लेकिन आज भी यहां के लोग खुद को अलग ही मानते हैं हलंकी Hong Kong को एक देश तो नहीं मान सकते लेकिन चीन का ये एक विशेश इलाका है यहां का कानून अलग है और यहां के गवर्ण्मेंट एक डिमोक्राटिक गवर्ण्मेंट है लेकिन यहां के डिमोक्रसी बहुत ही सीमित है और यहां की सरकार, व्यापारिक और सांस्क्रितिक चीजों पर पूरी तरह से खुद फैसला लेते हैं लेकिन हॉंग कॉंग का सुरक्षा व्यभाग पूरी तरह से चाइना के द्वारा नियंतरत है हॉंग कॉंग की एकॉनमी दुनिया की 35 भी सबसे बड़े एकॉनमी है चीन की एकॉनमी को दुनिया की सबसे बेहतरीन एकॉनमी बनाने में हॉंग कॉंग का काफी एहम योगदान रहा है साथी हॉंग कॉंग में चारो तरफ हर्याली ही हर्याली है देश के 40 प्रतिशत हिस्से में सिर्फ पाक्स ही पाक्स है यानि कि इस शहर में आने के बाइद आप जिस तरफ नजर घुमाएंगे वहाँ आपको सिर्फ हर्याली ही हर्याली नजर आएगी चरो तरफ ग्रीनरी होने की वज़श से होंकोऑ को एक फ्राग्रेंट पूर्ट भी कहा जा सकता है दोस्तों होंकोऑ के करेंसी है होंकोऑ डॉलर जिसकी वैलीउ करीब नौद शमला पांच भातिए रोपे के बराबर है हमने पहले भी बदाया कि हॉंग कॉंग दुनिया की सबसे अमीर शहरों में से एक है आपको यहां हर दूसरा व्यक्ति अमीर मिलेगा हॉंग कॉंग दुनिया का एक मात्र ऐसा शहर है जहां टैक्स बहुत कब है जिस वज़ा से हॉंग कॉंग को एक बिजनेस हब माना जाता है दोस्तों हॉंग कॉंग सिटी अपने पैसे का रुत्बा और अपनी लगश्री लाइफ के लिए दुनिया भर में जानी जाती है यहां के लोग उची उची बिल्डिंग्स में रहना ज्यादा पसंद करते हैं यही कारण है कि इस शहर में दुनिया की गगन चुम्बी इमारतों की संख्या सबसे ज्यादा है होंग कॉंग एक ऐसा शहर है जहाँ पर दुनिया में सबसे ज्यादा उची बिल्डिंग्स देखे जाती है यहाँ पर 14 मंजिल से ज्यादा कुल 8000 से ज्यादा बिल्डिंग्स है इस शहर के लोग कितने अमीर हैं यह इसी बात से पता चलता है कि 2018 की अरब पतियों के लिस्ट में हॉंग कॉंग कॉंग को छठा स्थान मिला था इसके अलाबा यहाँ के 67 निवासियों के पास 1 बिलियन यूज डॉलर की संपत्ति है साथी बतातें कि हॉंग कॉंग को चार सालों तक लगाता है था बेस्ट बिजनस सिटी इन दे वर्ल का आवर्ड मिल चुका है हॉंग कॉंग में कुछ ऐसी जगह हैं जो दुनिया के सबसे शांदार टोरिस स्पॉट्स है साल 2012 में हुए एक सर्वे के दौरान ये बात सामने आई थी कि उस साल यानी 2012 में 4 करोड से ज्यादा लोगों ने हॉंग कॉंग की आत्रा के थे और इस यात्रा पर 4 करोड लोगों ने मिलकर 2,5 लाग करोड से ज्यादा का खर्च किया था लग्श्री लाइफ जीने वाले हॉंग कोंग के लोगों का IQ लेवल का आईक्यू लेवल काफी तेज माना जाता है यहां के लोगों के IQ लेवल के तेज होने की वज़ा से ही ये शहर आने शहरों से साइंस और टेक्नोलिजी में काफी ज्यादा आगे बढ़ गया है होंग कोंग के आदे से ज्यादा लोग बौध धर्म को मानते हैं इस धर्म को यहां आस्था के साथ पूजा जाता है लेकिन इस धर्म को यहां नव मानने वाले लोगों के संख्या भी उतनी है जितनी मानने वालों की है यह का कानून लोगों को अपने धर्म का पालन करने की इचाज़द देता है होंग कॉंग में स्थित भगवान बुद्ध की प्रतिमा TN10 बुद्धा की उचाई 34 मीटर है जो दुनिया की सबसे उची बौध मूर्तियों मैंसे एक है दुनिया की सबसे उची इस बौध मूर्ति को बनाने में तीन साल से ज्यादा का समय लग गया था वैसे तो इस शहर के ज्यादतर लोग बौध धर्म को मानते हैं लेकिन ये निव यर, क्रिस्मस और इस्टर को भी बड़े धूमधाम के साथ मनाते हैं इस दोरान यहां ऐसी आतिश पाजी होती है जिसे देखने के लिए पूरा चीन इकठा हो जाता है दूस्तों हमारे देश में नाबालिकों को शराब पीना तो दूर बलकि इसे बेचना भी गैर कानूनी है लेकिन होंग कॉंग में ऐसा बिलकुल नहीं है दिनिया के ज्यादतर हिस्सों में नाबालिकों को शराब बेचना गैर कानूनी माना जाता है लेकिन यहां पर ऐसा कोई कानून नहीं बना है इस देश में बच्चे भी किसी भी गली और सड़क पे बिना लाइसेंस के शराब आराम से बेच सकते हैं आपको जानकर हैरानी होगी कि होंग कॉंग कॉंग में समुदर किनारे खड़े होकर गाना गाने पर जेल हो सकते हैं जिहां अगर आप बीच पर गाना गाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको local authority से permission पहले ही लेनी होगी तब आप गाना गा सकेंगे Hong Kong वैसे तो काफे खुबसूरत शहर है लेकिन यहां का मौसम कुछ अलग ही मिजास दिखाता रहता है Hong Kong में में से लेकर November तक आंधी का मौसम रहता है यहां तुफानों का अचानक आना आम बात होती है लेकिन यहां पर इन तुफानों से निपटने के लिए highly efficient systems अपनाई जाते हैं Hong Kong में इन खतरनाक तुफानों से निपटने के लिए T1 और T8 जैसी टेकनीक्स बनाई गई हैं T1 मतलब यह है कि तुफान दूर है T3 का मतलब तुफान की गती बढ़ रही है और छोटे बच्चों को घर में ही रखने की सला है महीं T8 और T10 का मतलब है कि Hong Kong में 180 किलोमेटर पर आर की रफ़तार से हवा चल रही है जिसको देखते हुए public transport रोक दिया जाता है दूस्तों Hong Kong का air transport system भी कमाल का है शेहर के international airport का area 20 football के मैदानों के आकार जितना बड़ा है Hong Kong के एरपोर्ट कैथे को चार बर वोल्स बेस्ट एरलाइन का वर्ड मिल चुका है जो विश्व में सबसे ज्यादा है Hong Kong में भले ही लोग घूमना काफी पसंद करते हो लेकिन शहर में रहना हर किसी के बस की बात नहीं होते तो कि इस शहर में घर खरीदना यानि के अपना सब कुछ खो बैठना है यहां के घरों की कीमत काफी ज्यादा होते है यहां घर खरीदना हर किसी के बस की बात नहीं है सिर्फ मिलियनेर और बिलियनेर लोग ही यहां घर खरीदाते है अनुल सर्वे के मताबिक हौंग कॉंग ने लगातार साथ सालों तक सबसे महेंगे घरों वाले शहर की सूची में पहला स्थान प्राप्त किया है बताने की दुनिया कर सबसे लंबा पुल भी चीन के हौंग कॉंग में ही है हौंग कॉंग के लोग खाने के काफी शौकीन होते हैं आपको तो पता ही हैं कि चाइनीज लोगो को नूडल्स कہना कितना पसंद है यहां के लोग हर मील पे नूडल खाते हैं खाने में तो यह टेस्टी है ही लेकिन इसके अलावा किसी के जन्म दिन पर नूडल खाना यहां काफी अच्छा माना जाता है नूडल खाना होंग कॉंग में एक तरह से शुब माना गया है इसके लावा हॉंग कॉंग में ऐसी मानेता भी है कि अपने जन्म दिन के दिन नूडल खाने से उम्र बढ़ती है नूडल्स के लावा यहाँ और भी काफी चीजें है हॉंग कॉंग में सबसे पॉपिलर डिशेज में से एक है पून्चोई जो दस अलग-अलग सामागरियों से बना एक ऐसा पकवान है जिसे एक ही बर्तन में परोसा जाता है इस डिश को खाने के लिए यहाँ के लोग काफी उतसाहित रहते हैं हॉंग कॉंग की यह डिश यहाँ की परमपराओं से जुड़े हुए है आम तोर पर पून्चोई को तयार करने और पकाने में तीन दिन लगते हैं और इसे अक्सर धर्मिक त्योहारों और खास दिनों जैसे कि शादियों के दौरान और नए साल पर खाया जाता है इसके अलाबा यहाँ के लोग चाय के भी काफी शौकीन होते हैं अब कोई बैद जानकर हैरानी होगी हौंग कॉंग में हर साल 9.8 मिलियन किलो चाय की खपत होते हैं यहाँ चाय के साथ डिमसुम का सेवन करना भी एक परंपरा के तहट आता है जिसमें चाय के साथ लकड़ी के बट्टे पर कई तरह की खाने की चीज़ों को परोसा जाता है हौंग कॉंग में दुनिया में किसी आन्य देश या शहर की तुलना में प्रतिव्यक्ति के हिसाब से रोल्स रोइस कार सबसे ज्यादा देखी जाते हैं एक बार तु 2006 में हौंग कॉंग के एक बिजनिसमेन ने अपने लक्शरी होटेल रिजॉर्ट के लिए रोल्स रोइस कारों का सबसे बड़ा ओर्डर देया था इस दौरान उस बिजनिसमेन ने अपने होटेल के लिए 30 रोल्स रोइस कारें खरे दे थी होंग कॉंग में एक अजीब सी प्रथा सालों से चली आ रही है जो दुनिया के किसी भी दूसरे देश में देखने को नहीं मिलेगी यहाँ पर उन माताओं पताओं को शुब माना जाता है जो लड़के के बैद लड़की को चन्म देते हैं होंग कॉंग में दुनिया का सबसे लंबा आउटडोर एसकेलेटर है 1993 में होंग कॉंग के लोगों के लिए खोला गया ये एसकेलेटर 800 मीटर लंबा है होंग कॉंग के 90 प्रतिशत लोग हर रोज इस ट्रांसपोर्ट के जरिये ट्रावल करते हैं यहाँ बुलेट ट्रेन के लावा कई और तरह के ट्रांसपोर्ट के सुविधा दी गए है होंग कॉंग में सबसे बड़ी डबल डिक ट्राम कास चलती हैं जिसमें प्रतिदिन धाई लाग से ज्यादा लोग यात्रा करते हैं क्या अब जानते हैं होंग कॉंग में टोईलेट फ्लश करने के लिए समुदर के पानी का इस्तेमाल होता है यहाँ घरन के अलावा होटेल्स और मॉल्स में टोईलेट फ्लश करने के लिए समुदर के पानी का इस्तेमाल किया जाता है हलंकि इसके पीछे का कारण आज तक किसी को नहीं पता शायद अरसा पानी बचाने के लिए किया जाता हो हॉंग कॉंग में ही दुनिया की सबसे प्रसिद कुंग्फ फिल्मों का निर्मान हुआ है और जाकी चैन और बूसली भी इसी जगा से हैं इन दोनों ने ही फिल्मी जगात और कुंग्फ को एक किया और खूब नाम कमाया बूसली ने साल 1908 में हॉंग कॉंग चाचा चैंपिंशिप जीती थी और इसी की साथ बूसली इस चैंपिंशिप को जीतने वाले पहले इंसान बने दूसलों हॉंग कॉंग कुंग्फ को में तो महिर है है साथ ही आने खेलो के मामले में भी ये पीछे नहीं है यहां के लोग रगबी खिलना काफ़ी पसंद करते हैं यहां की हॉंग कॉंग सेविन्स नाम से जानी जाने वाली रगबी कॉंप्यटिशन को दुनिया में सबसे बड़ी रगबी कॉंपेटिशन मना जाता है जो हर साल मार्च में आयो जित की जाते है इस कॉंपेटिशन में दुनिया भर से 28 टी में भाग लेते हैं और इनाम के तौर पर डीड़ लाग डॉलर की इनाम राशी दी जाते है दोस्तों यी था दुनिया का सबसे अलग शहर हॉंग कॉंग उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा ये एपिसोड पसंद आया होगा हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं कि आज की वीडियो में आपको हॉंग कॉंग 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 की कौन सी बात सबसे ज्यादा अच्छी लगे क्या कभी आप गए हो हॉंग कॉंग और अगर गए हो तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा ये भी हमारे साथ शेयर जरूर कीजिएगा साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिष्टेदानों के साथ शेयर करना मत भोलिएगा हमारे चैनल को सबस्क्राइब भी जरूर करते हैं वीडियो को अन तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया अपसे फिर मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ